राइट सो आज एक काइनेमेटिक्स का क्वेश्चन देखेंगे, जो कि लॉज ऑफ मोशन से रिलेटेड है और ये क्वेश्चन कुछ इस तरह है जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे तीन ब्लॉक्स हैं M one M two M three जिसके ऊपर एक एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई किया गया है, जो कि 65 न्यूटन का है ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया हुआ है, जहाँ पे एम वन एम टू और एम थ्री की वैल्यू भी दी हुई है twelve K G twenty four K G and let it be thirty one K G for the M three question ये है कि मुझे पूरे सिस्टम की एक्सेलरेशन फाइंड करनी है फ़र्स्ट क्वेश्चन में और सेकंड क्वेश्चन में मुझे फाइंड करना है टी वन और टी टू क्या होगा एंड टी थ्री भी क्या होगा। राइट यहाँ पे नहीं है but let it be T three भी क्या होगा। सो, चलते हैं एक एक करके फटाफट इसको कंप्लीट करते हैं। सो, अगर मैं फ़र्स्ट क्वेश्चन पे जाऊँ that is find the acceleration of the system so हम लोग जानते हैं बाय न्यूटन्स लॉ जो होता है force is equal to mass into acceleration this is the Newton second law तो यहाँ पे अगर मैंने देखा तो एक्सटर्नल जो टोटल फोर्स पूरी सिस्टम पे लगाई जा रही है वो है 65 न्यूटन और यहाँ पे जो m हम लोग देखेंगे that is the mass of the system total system का मास टाइम्स ऑफ़ एक्सेलरेशन सो अगर एक्सेलरेशन देखूँ तो ये हो जाएगा 65 times of mass of the system और अगर हम लोग देखें तो ये होगा 65 divided by mass of the system is m1 plus m2 plus m3 यहाँ पे ये हो जाएगा 65 डिवाइडेड बाय m1 जो है वो है 12 20, फिर m2 24 फिर 31 सो 12 प्लस 24 प्लस 31 सो इसको कैलकुलेट करते तो ये हो जाएगा आपका राइट सो 12 67 यस तो 65 डिवाइडेड बाय 67 यानी अप्रोक्सीमेटली देखें तो ये करीबन ज़ीरो पॉइंट नाइन मीटर पर सेकंड के स्क्वायर के आसपास आएगा। सो, इस तरह से हम लोग फाइंड कर सकते हैं एक्सेलरेशन वही तरह से क्वेश्चन बी पे अगर हम लोग जाएँ जहाँ पे टी वन टी टू और टी थ्री फाइंड करना है। So T one T two and T three find करना है। सो, जब इस तरह का क्वेश्चन आए और आपको बीच में किसी का टेंशन अगर फाइंड करना हो तो सबसे पहले हम लोग वो टेंशन उठाते हैं जो कि एक्सटर्नल फोर्स से लास्ट में रहा। जैसे कि यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो ये जो टी वन है इसके ऊपर सबसे पहले हम लोग अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई आप कहीं पे भी कर सकते हैं बट इस पे अप्लाई करने का फ़ायदा क्या होगा उसको देखते हैं। जैसे कि अगर मैंने फ़र्स्ट ब्लॉक यहाँ पे लिया जो कि सबसे लास्ट में तो इस ब्लॉक पे जो एक्सटर्नल फोर्सेस लग रहा है, जैसे कि अगर मैं इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊँ तो फ्री बॉडी डायग्राम में देखेंगे तो इधर केवल लग रहा है आपका टी वन राइट इस डायरेक्शन में, क्योंकि वो इसको खींच रहा है। यहाँ पे कोई भी फ्रिक्शन अप्लाइड नहीं है फ्रिक्शनलेस सरफेस है तो और जो फोर्सेस लगेगी वो इसका वर्टिकल डायरेक्शन में लगेगा, जिसका इस क्वेश्चन में हमें कोई यूज़ नहीं होगा, जो कि है इसका वेट that is M G और अपवर्ड डायरेक्शन में लगेगा normal right so these are the forces that will act on the मास m1। सो यहाँ पे बिकॉज सिस्टम एक्सेलरेटेड है तो इसका भी जो होगा आपका वो एक्सेलरेशन कहीं ना कहीं इसी डायरेक्शन में होगा जिस डायरेक्शन में सिस्टम मूव कर रही होगी, और पूरी सिस्टम जो है वो इस डायरेक्शन में एक्सेलरेटेड है। सो, अगर मैं न्यूटन सेकंड लॉ लगाऊं जो कि होता है summation of all the external forces on the block जिसके ऊपर अप्लाइड है mass of that block into acceleration. So यहाँ पे जो हम लोग देख रहे हैं फर्स्ट ब्लॉक देख रहे हैं, तो इस पे जो टोटल एक्सटर्नल फोर्सेस अप्लाइड है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में हम लोग देख रहे हैं, क्योंकि मुझे टी वन फाइंड करना है, तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में केवल एक ही फोर्स अप्लाइड है, वो है T one. Mass of the block है एम वन और एक्सेलरेशन पूरी सिस्टम की जो रही होगी वही कहीं ना कहीं इसका भी रहा होगा, that is zero point nine. So यहाँ पे देखिए तो टी वन की वैल्यू मुझे निकालनी है, एम वन की वैल्यू है ट्वेल्व, ट्वेल्व, सो हो जाएगा ट्वेल्व इंटू ज़ीरो पॉइंट नाइन, यानी ये approximately eleven point let it be nine newton के आसपास, एट न्यूटन के आसपास रहेगा। इससे कम बेस हो सकता है, मैं अप्रोक्सीमेशन से यहाँ पे निकाल रहा हूँ, राइट। उसी तरह से अगर मुझे टी टू निकालना है तो चलते हैं टी टू के ऊपर, तो एम टू ब्लॉक को यहाँ पे लेते हैं। तो अगर मैंने एम टू ब्लॉक लिया, so let's go with M two block. फिर से इस ब्लॉक पे हम लोग देखेंगे कितने एक्सटर्नल फोर्सेस अप्लाइड हो रहे हैं। हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में देखते हैं, वर्टिकल डायरेक्शन का अभी कोई यूज है नहीं। सो, इसके केस में अगर मैं देखूं तो टी टू जो है वो आपका इस डायरेक्शन में अप्लाई होगा क्योंकि एक्सटर्नल फोर्स उसको खींच रहा है उसी डायरेक्शन में, उसी डायरेक्शन में टी वन हो जाएगा। लेकिन एम वन ब्लॉक मूव नहीं करेगा, वो अपने इनर्शिया को मेंटेन रखने की कोशिश करेगा, जिसके कारण से एम वन जो है एम टू के ऊपर एक फोर्स लगाएगा यूजिंग टी वन, राइट। वो निगेटिव डायरेक्शंस में वहाँ पे एक्ट करेगा और बॉडी की एक्सेलरेशन तो है ही, तो एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में हो जाएगी। फिर से सेम फार्मूला को यूज करेंगे, summation of all the external forces is equal to mass into acceleration. यहाँ पे याद रखिएगा टी वन का डायरेक्शन यहाँ पे चेंज होगा क्योंकि टी वन जो यहाँ पे एक्ट कर रहा है वो एम वन के कारण यहाँ पे एक्ट कर रहा है। एम वन जो है वो अपनी इनर्शिया को मेंटेन रहने देगा, तो एम टू जब आगे मूव करेगी एम वन मूव नहीं करना चाहेगा, जिसके कारण से ये एक अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा और वो फोर्स जो होगा वो टी वन के बराबर होगा, नहीं तो यहाँ पे हो गया टी वन। तो summation of all the external forces यहाँ पे देखो, सो मोस्टली एक्सेलरेशन को मैंने यहाँ पे पॉजिटिव लिया हूँ इस केस में, तो एक्सेलरेशन का डायरेक्शन में जो टेंशन रहेगा उसको पॉजिटिव लेंगे, यानी T two minus T one जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका mass of block two times acceleration. यहाँ पे मुझे टी टू निकालना है तो ये हो जाएगा M two times of A plus of T one. M two जो है वो है ट्वेंटी फोर, ये है जीरो पॉइंट नाइन और टी वन का वैल्यू ऑलरेडी निकाले हुए हैं अपर क्वेश्चन में जो कि है इलेवन पॉइंट एट हम लोगों ने अप्रॉक्सीमेशन लिया। सो, इसको मुझे सॉल्व करना है तो twenty four into zero point nine twenty three point something के बराबर आएगा, let it be twenty three point seven plus eleven point eight. So अगर इसको हम लोग सॉल्व करें तो ये अप्रॉक्स आएगा। ये सारे अप्रॉक्सीमेशन है, ओके सो ये three one four five then two one three thirty five point five newton के आसपास राइट इस तरह से। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है टी थ्री मुझे फाइंड करना है तो ऑलरेडी टी थ्री और एफ़ जो है सेम ही रहा होगा। सेम स्ट्रिंग के ऊपर ये अप्लाइड हुआ है राइट सेम स्ट्रिंग है यहाँ पे तो टी थ्री और एफ़ मैं सेम ले सकता हूँ। तो यहाँ पे टी थ्री जो है वो कहीं ना कहीं एफ़ के बराबर रहा होगा, जो कि है sixty five newton right so इस तरह से इस टाइप के क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करते हैं। अगर इसी क्वेश्चंस में बोलता नहीं, यहाँ पे फ्रिक्शन भी है तो नो प्रॉब्लम एक निगेटिव फोर्सेस अप्लाइड हो जाता सबके ऊपर। इस डायरेक्शन में एक फोर्स को अप्लाई करना पड़ता, इस डायरेक्शन में इसमें भी अप्लाई करना पड़ता, और थर्ड ब्लॉक का अगर मुझे निकालना होता तो उस पर भी अप्लाई करना पड़ता। नहीं तो ये था एक छोटा सा क्वेश्चन। Okay thank you.